हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। और सुपर फास्ट रिवीजन का लेक्चर शुरू है बच्चों, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, चैप्टर टू का है पहला क्वेश्चन कि विद्युत विभव किसे कहते हैं। देखो, हमारे पास एक विद्युत क्षेत्र जनरेट है, मान लीजिए कोई आवेश है और इस आवेश के चारों एक विद्युत क्षेत्र है। अब इस बिंदु तक है नहीं, हम किसी आवेश को ला रहे हैं, जैसे आवेश को ला रहे हैं, क्यू नॉट को आवेश को ला रहे हैं, तब इस पे कुछ ना कुछ कार्य करना पड़ेगा और यही कार्य एक विभव है। यानी अनंत से, कहां से? अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक एकांक धन आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक जो कार्य करना पड़ता है उसे विभव कहते हैं। आवेश को लाने में किया गया कार्य तो W अपान Q हो जाता है, याद रखिएगा। और बच्चों यह एक अदिश राशि है, क्या है? अदिश राशि है। यही तो पूछा है, विद्युत विभव किसे कहते हैं? एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़ता है उसे हम उसका क्या बोलते हैं बच्चों? ठीक है, क्या बोलते हैं? विद्युत विभव बोलते हैं, अदिश राशि है। आगे देखो, क्या एक खोखले गोले की अपेक्षा समान त्रिज्या वाले ठोस गोले को अधिक आवेश दिया जा सकता है जबकि दोनों का विभव समान है? ऐसा नहीं हो सकता है बच्चों। ठीक है, समान त्रिज्या वाले खोखले और ठोस गोले की विद्युत धारिताएं समान होती है, अतः समान विभव तक आवेशित करने के लिए समान आवेश देना होगा। क्या बोला है? क्या अधिक आवेश दिया जा सकता है? ऐसा संभव नहीं है। क्यों? क्योंकि त्रिज्या समान है, इसलिए उस पर समान आवेश ही हो सकता है। आगे देखो, किसी चालक की विद्युत धारिता से आप क्या समझते हैं? धारिता क्या है? किसी चालक पर आवेश ग्रहण करने की क्षमता, उसके पास कितना आवेश ग्रहण करने की क्षमता है। कुल मिलाकर के किसी चालक की यदि मैं बात करूं धारिता को एक फार्मूला के हिसाब से समझाने के लिए, तो यहां पे एक फार्मूला आप लोग जनरेट कर सकते हो, जो आवेश की मात्रा है, है ना, जो विभव है वो आवेश पर डिपेंड करेगा। यदि हम समानुपाती हटाएं तो यहाँ पे सी नियतांक लग जाता है और विभव की इकाई मान रखा जाए तो Q बराबर आपका यहाँ पर V हो जाता है, Q बराबर C हो जाता है। यानी जो C है वो आवेश के मान के बराबर होता है और उस आवेश के मान के बराबर होता है जो कि विभव में इकाई वृद्धि कर दे। सिंपल तरीके से मैं आपको बता दूं, धारिता का मतलब होता है आवेश की ग्रहण करने की क्षमता, जिसका मात्रक फैराड होता है बच्चों। किसी चालक की विद्युत धारिता उस आवेश की मात्रा, उस मात्रा के बराबर होता है जो विभव में इकाई वृद्धि कर दे, जिसका एसआई मात्रक फैराड है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, किसी चालक का पृष्ठ सदैव समविभव पृष्ठ होता है, क्यों? इसका उत्तर बताना है, इसका रीजन बताना है। देखिए, समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं बच्चों, आप लोगों को समझाया गया है। समविभव पृष्ठ एक ऐसा पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव समान होता है। ठीक है, जैसे मैं यहाँ पर इसके प्रत्येक बिंदु की बात करूं तो हर जगह V one, V two, V three, V four, हर जगह आवेश समान होता है। सिंपल, ये चीज आपको सबको पता है कि भाई साहब सभी बिंदुओं पर विभव समान होता है। चालक का जो पृष्ठ है, समविभव पृष्ठ किसे कहेंगे? ऐसा एक पृष्ठ जिस पर सभी बिंदुओं पर विभव क्या होता है, समान होता है।
लेकिन क्वेश्चन क्या बोला है, किसी चालक का पृष्ठ सदैव समविभव पृष्ठ क्यों होता है। अच्छा, यदि हम इसके अपोजिट मानकर चलें कि भाई साहब यदि मान लीजिए समविभव नहीं है, ठीक, ये हमारे पास चालक है और चालक बिल्कुल जुड़ा हुआ है, समविभव नहीं है, मतलब यहाँ पर वी ए है और यहाँ पर वी बी है। यहाँ पर मैं कह दूं कि इसका मान अधिक है, यहाँ पर विभव का मान अधिक है, लेकिन जब चालक संपर्क में है तो यहाँ से जो आवेश है वो कहाँ चलने लगेगा, अधिक विभव से कम विभव की ओर, और कहीं ना कहीं कब तक प्रवाह होगा, जब तक बराबर नहीं होगा। एक ऐसी स्थिति आएगी कि यहाँ और यहाँ दोनों पर आवेश समान हो जाएगा, तो कार्य भी समान हो जाएगा, विभव भी समान हो जाएगा। ये चीज है। देखो, चालक के पृष्ठ सभी बिंदुओं पर एक दूसरे के विद्युत संपर्क में होते हैं, जुड़े रहते हैं। यदि सभी बिंदुओं की विभव समान नहीं है तो आवेश अधिक विभव से कम विभव की ओर चलने लगेगा और तब तक प्रवाहित हो जाएगा जब तक कि समान न हो जाए। अतः यदि समान हो गए तो समविभव पृष्ठ होगा। इसलिए तो कहा जाता है कोई भी चालक हो उसका पृष्ठ सदैव समविभव पृष्ठ होता है। चालक की विद्युत धारिता के मात्रक एक फैरड को परिभाषित कीजिए। अब इसका मैंने एक फार्मूला अभी जिसके पहले जस्ट समझाया था बच्चों कि जो आवेश है वो समानुपाती होता है भी के, यहां से जब समानुपाती हटा हट जाता है तो सी भी हो जाता है। अब क्या बोला भाई साहब, ए, ए चालक की धारिता, धारिता सी बराबर कितना हो जाता है, क्यू अपॉन भी। अब जैसे एक कूलाम आवेश हो जाए और इसके विभव में वृद्धि एक वोल्ट हो, तब जो धारिता होगी एक फैरड के बराबर हो जाएगा। सिंपल है, समझ में आया कि एक कूलाम आवेश देने पर उसके विभव में एक वोल्ट की वृद्धि हो जाए। एक कूलाम, क्यू का मान एक कूलाम, आवेश का जो वोल्ट है वो एक वोल्ट, विभव जो है एक वोल्ट हो जाए, तो जो हमारा यहाँ पर चालक की धारिता एक फैरड के बराबर हो जाएगी। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए आगे देखो, संधारित्र की धारिता का क्या अर्थ है समझाइए। यदि समांतर प्लेट संधारित्रों के बीच के परिवर्तन का माध्यम रख दिया जाए तो क्या परिवर्तन होगा। अच्छा, इसकी धारिता की बात करूं तो C बराबर आता है epsilon naught K A upon D. यदि के का माध्यम रखेंगे तो के गुना बढ़ जाएगी धारिता, सिंपल है, कुछ भी नहीं है। यदि के माध्यम रख देंगे, समांतर प्लेट ये होता है ना, यहाँ पर प्लस आवेश दिया जाता है, इधर पर जो आपका चार्ज होता है प्लस वो पृथ्वीकृत हो जाता है, यहाँ पे माइनस चार्ज होता है। तो इसका जो धारिता है सी बराबर एप्सिलॉन नॉट के ए होता है। यदि के माध्यम रख दिया जाए बच्चों तो इसकी धारिता के गुनी हो जाती है। किसी संधारित्र की धारिता आवेश की उस मात्रा के बराबर होता है जो उसकी पहली प्लेट आवेश को देने के बाद उसकी प्लेटों के बीच इकाई विभवांतर उत्पन्न कर दे। मतलब वही चीज है, आवेश की मात्रा ही धारिता है, बस यहाँ पर दोनों प्लेटों के बीच में इकाई विभवांतर उत्पन्न कर दे। हमने आपको अभी इसके पहले परिभाषा बताया था धारिता की कि भाई साहब धारिता क्या है, आवेश की उस मान के बराबर होता है जो विभव में इकाई वृद्धि कर दे। यहाँ पर दो प्लेटों के बीच में विभव में इकाई वृद्धि कर दे, अर्थात विभवांतर उत्पन्न कर दे, वही चीज है। और यदि के माध्यम रखेंगे तो के गुना धारिता बढ़ जाएगा।
अगला क्वेश्चन, दो समविभव पृष्ठ एक दूसरे को नहीं काटते क्यों? बिल्कुल नहीं काटेंगे, क्योंकि ये समविभव पृष्ठ लंबवत होते हैं भाई साहब, और हर एक बिंदु पर विभव समान होता है, और जो आपके बल रेखाएं, विद्युत बल रेखाएं हैं, वो एक दूसरे को काट देंगी तो वहां पर दो दिशाएं हो जाएंगी, जो कि संभव नहीं है। ऐसे आप लोग पढ़ोगे विद्युत क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को नहीं काटती। विद्युत क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे क्यों नहीं काटती हैं? क्योंकि यदि दो, जहां पे भी स्पर्श करेगा, काटेगा, वहां पे दो परिणामी हो जाएगा, और परिणामी एक बिंदु पर एक ही होता है। ऐसे बच्चों यदि समविभव पृष्ठ एक दूसरे को काटेगी तो कटान बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की दो दिशाएं हो जाएंगी, जो कि संभव नहीं है, जो कि संभव नहीं है। ऐसे ही आप चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की बात करेंगे, ये चुंबकीय क्षेत्र रेखा एक दूसरे को नहीं काटती, यदि काटेंगी बच्चों तो उस कटान बिंदु पर दो परिणामी आ जाएगा, जो कि संभव नहीं है। समझ रहे हैं ना, ये चीज आपको समझना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी आवेशित गोली चालक के पृष्ठ पर विद्युत क्षेत्र अभिलंबित होता है क्यों? इसके पीछे का रीजन यही है, किसी आवेशित गोली चालक के पृष्ठ पर विद्युत क्षेत्र अभिलंबित क्यों होती है भैया? क्योंकि विद्युत क्षेत्र रेखा लंबवत निकलती है। बस यही है कि किसी आवेशित गोली चालक का पृष्ठ समविभव पृष्ठ होता है, समविभव पृष्ठ पर विद्युत बल रेखा उसके लंबवत होती है, अतः आवेशित गोली चालक के पृष्ठ पर विद्युत क्षेत्र अभिलंबित होती है। आगे देखो, गो खोखले चालक के अंदर प्रत्येक बिंदु पर विभव एक समान क्यों होता है? सबसे पहले क्वेश्चन को आपको समझना होता है कि खोखला चालक बोल रहा है, खोखला चालक का मतलब यह है कि अंदर आवेश ही नहीं है, सही है ना, कि जब किसी खोखले चालक को आवेश दिया जाता है तो आवेश कहाँ, बाहर पृष्ठ पर जाता है, चालक के अंदर कोई आवेश ही नहीं रहता, अतः विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य हो जाती है। अतः खोखले चालक के अंदर एकांक धनावेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में कोई कार्य नहीं करना पड़ता। इस प्रकार चालक के अंदर प्रत्येक बिंदु पर विभव क्या होगा, समान होगा। ठीक है, अंदर जब आवेश ही नहीं तो भाई कार्य ही नहीं होगा तो क्या होगा, जब कार्य ही नहीं होगा तो विभव क्या होगा, खत्म कहानी, समान होगा। अगला क्वेश्चन है, किसी चालक की धारिता को परिभाषित कीजिए। बता दिया गया है कि आवेश के उस मान के बराबर दो जो विभव में इकाई वृद्धि कर दे। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन बढ़िया है जो कि आपको समझ लेना चाहिए। दर्शाइए कि समविभव पृष्ठ पर एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य शून्य होता है। देखो बच्चों, हम यदि आपसे कह दें कि विभवांतर शून्य होता है एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य। देखो विभवांतर कैसे, जैसे मैं कहता हूँ ये एक आपका समविभव पृष्ठ है, यहाँ पर मान लीजिए विभवांतर जो भी है वी ए, यहाँ पे जो मान लो यहाँ पे पचास वोल्ट है, तो यहाँ पर विभवांतर भी पचास वोल्ट है। जब विभवांतर निकालोगे वी ए से बी तो पचास में पचास घटाओगे तो जीरो आ जाएगा। और जब भैया कार निकालोगे तो कार का फार्मूला है विभवांतर गुणे आवेश, तो कार कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। कि समविभव पृष्ठ के अंदर प्रत्येक बिंदु पर विभव समान होता है, किसी दो बिंदुओं के बीच विभवांतर शून्य होता है, तो कार्य भी क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। कार्य क्या है, विभवांतर गुणे आवेश, क्योंकि विभवांतर का आवेश, विभवांतर का फार्मूला क्या होता है, विभवांतर ए से बी, आवेश को ले जाने में किया गया कार्य, तो कार्य बराबर क्या हो जाएगा, विभवांतर ए से बी गुणे ये, यही चीज तो होता है ना, इसलिए कार्य भी शून्य होगा।
यदि क्वेश्चन बन जाए कि आवेशित चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र की कल्पना कीजिए, तो भैया इतना ध्यान रखना कि यदि आवेशित चालक है, खोखला है, यदि यदि खोखला है तो उसके अंदर खत्म कहानी कोई आवेश नहीं होगा। यदि खोखला है तो उसके अंदर कोई आवेश नहीं होगा और विभव सभी बिंदुओं पर समान होगा, इसलिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होगी। इतना याद रखना। यदि इस टाइप से क्वेश्चन आ रहा है कि आवेशित खोख, मान लीजिए किसी आवेशित चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र में विद्युत विभव को स्पष्ट कीजिए, तो आप लोग बता सकते हैं कि यदि आवेशित खोखला चालक है तो अंदर आवेश नहीं, इसलिए विभव समान होगा और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य हो जाएगी। संधारित्र किसे कहते हैं? एक ऐसी युक्ति जिसकी आकार आयतन परिवर्तन किए बिना उसकी धारिता बढ़ा सकें, आवेश ग्रहण करने की क्षमता बढ़ा सकें, उसे बच्चों कहते हैं संधारित्र कहते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं बच्चों। अगला प्रश्न है अनुगमन वेग क्या है, धारा घनत्व को परिभाषित कीजिए। एक चीज मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा कि ये हमारा रिवीजन क्लास चल रहा है, revision class, super fast revision, और आप लोगों से यही उम्मीद है कि आप लोग भी प्रॉपर रूप से तैयारी कर रहे होंगे, ठीक है। अनुगमन क्या है बच्चों? अनुगमन वेग यानी इलेक्ट्रॉन का ही एक औसत वेग है, सिंपल है। अनुगमन वेग इलेक्ट्रॉन का औसत वेग है, इतना समझ लो आप लोग। किसी चालक में इलेक्ट्रॉन विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से औसत वेग में प्रवाहित होती है, इस नियत औसत वेग को ही अनुगमन वेग कहते हैं। धारा घनत्व, घनत्व का मतलब क्या होता है? द्रव्यमान बटे आयतन, घनत्व जानते हो ना, लेकिन यहाँ पे धारा है तो यहाँ, यहाँ पे धारा के लिए क्या करेंगे कि भाई धारा कहीं ना कहीं किसी चालक के क्षेत्रफल से बह रहा होता है, तो एकांक क्षेत्रफल से कि, मतलब इकाई समय में कितना धारा बह रहा है, एकांक अनुप्रस्थ काट से एकांक समय में कितना धारा बह रहा है उसका धारा घनत्व कहलाएगा, ठीक है। अनुगमन वेग क्या है? इलेक्ट्रॉनों के बहने का एक औसत वेग ही अनुगमन वेग है, लेकिन किसी चालक के प्रति एकांक अनुप्रस्थ काट से प्रति एकांक क्षेत्रफल से प्रति सेकंड कितना धारा बह रहा है उसका धारा घनत्व कहलाता है। क्या ओम का नियम सभी चालकों के लिए सत्य है? नहीं, केवल धातु चालकों के लिए सत्य है, क्योंकि वही बताया गया है किसी चालक की भौतिक अवस्था में परिवर्तन ना हो तभी हम ओम का नियम लगा सकते हैं। ओम के नियम की दो सीमाएं कभी-कभी पूछ दिया जाता है कि ताप परिवर्तन ना हो और उसके भौतिक अवस्था में परिवर्तन ना हो, अर्थात तार के, तार के लंबाई में परिवर्तन ना हो, ये चीज है बच्चों, ठीक है। विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता की परिभाषा दीजिए एवं इसका विमीय सूत्र एवं मात्रक लिखिए। इसके लिए मैं एक फार्मूला का प्रयोग करूंगा बच्चों, वो फार्मूला शायद आप लोगों को पता हो कि रो बराबर होता है आर ए अपान एल। क्षेत्रफल भी इकाई हो जाए, लंबाई भी इकाई हो जाए, तो यहां पर रो बराबर आर हो जाएगा। मतलब जो विशिष्ट प्रतिरोध है वो प्रतिरोध के ही बराबर होता है, लेकिन इकाई क्षेत्रफल वाले चालक तार में या एकांक लंबाई वाले चालक तार में जब क्या हो, उत्पन्न प्रतिरोध हो, तो उसको हम विशिष्ट प्रतिरोध कह सकते हैं। यदि देखो एकांक अनुप्रस्थ काट, मैंने कहा ना ए का मान एक हो, एकांक लंबाई एल का मान एक हो, तब उस चालक तार का प्रतिरोध विशिष्ट प्रतिरोध कहलाता है। मतलब किसी चालक तार का जो क्षेत्रफल हो इकाई हो और उसका लंबाई भी इकाई हो, तब उसका जितना भी प्रतिरोध होगा वो विशिष्ट प्रतिरोध कहलाएगा। इसका मात्रक हो जाता है ओम मीटर, विमीय सूत्र एम एल के पावर थ्री, टी के पावर माइनस थ्री, एक पावर माइनस टू। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न है, किसी चालक की चालकता को परिभाषित कीजिए। भाई चालक की चालकता को प्रतिरोध का व्युत्क्रम ही चालकता है, सिंपल है, प्रतिरोध का व्युत्क्रम ही चालकता है, प्रतिरोध का व्युत्क्रम ही चालकता है। चालकता बराबर एक बटा प्रतिरोध है। इसका मात्रक मोह या साइमन होता है, इसका मात्रक मोह या साइमन होता है। क्या बच्चों? मोह या साइमन होता है। ओके, चलिए धारा को परिभाषा करो यार, धारा की परिभाषा नहीं बनती आपसे। किसी चालक में आवेश प्रवाह की दर को धारा कहते हैं, ये तो सबसे बनता है सर, मत पढ़ाइए। आवेश प्रवाह की दर को धारा कहते हैं, इसमें कुछ है ही नहीं। किसी चालक में आवेश प्रवाह की दर को धारा कहते हैं, समय के साथ कितना आवेश बह रहा है वो धारा कहलाता है। धारा एक कैसी राशि है? अदिश राशि है, इसका मात्रक एम्पियर होता है, इतना ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन देखो, ठंडे के दिनों में, ठंडे की तुलना, ठंडे, ठंडे दिनों की तुलना में गर्म दिनों में कार इंजन चालू करना आसान होता है। सबको पता है यार, ठंडे में लोग अकड़ रखते हैं ना, अकड़े रहते हैं, उतना कार्य नहीं करता हमारा शरीर। लेकिन गर्मी के दिन में हमारा शरीर अकड़ा हुआ नहीं होता है, बढ़िया काम करता है, सबको पता है। ऐसे भी इंजन का भी काम है। देखो जरा यहाँ पे कि ठंडे दिनों में बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध अधिक होता है, ज्यादा प्रतिरोध होता है, ज्यादा रुकावट होती है, गर्म दिनों में कम होता है। इस प्रकार ठंडे दिनों की तुलना में गर्म दिनों में बैटरी अधिक धारा प्राप्त होती है। ठीक है, गर्म दिनों में बैटरी से अधिक धारा मिलती है, इसलिए इंजन चालू आसानी से हो जाता है। ओम के नियम की कोई दो सीमाएं, भाई चालक, ओम का नियम केवल धात्विक चालक के लिए सत्य है और धात्विक चालक जो भी होगा उसकी भौतिक अवस्था में परिवर्तन ना हो। ये अपने पहले भी देख लिया, रिवीजन हो गया आपका। किरचॉफ के वोल्टता का नियम क्या है भाई? किसी भी संधि पर मिलने वाले वोल्टता का नियम किसे बोलते हैं? किरचॉफ का द्वितीय नियम। और किरचॉफ का प्रथम नियम क्या है ये तो आप बता दो। आप किसी भी संधि पर मिलने वाले समस्त धाराओं का योग बीजगणितीय योग शून्य होता है। ये पहला नियम है ना, किरचॉफ का पहला नियम। किसी भी संधि पर मिलने वाले समस्त धाराओं का योग क्या होता है? शून्य होता है। किरचॉफ का द्वितीय नियम क्या कहता है कि कोई भी बंद परिपथ है उसमें धारा बह रही है तो धारा और प्रतिरोध गुण के गुणनफल का बीजगणितीय योग कुल विद्युत वाहक बल के बीजगणितीय योग के बराबर होगा। क्या बोला गया कि एक बंद परिपथ है, कितने भी बंद परिपथ हैं इससे मतलब नहीं है, इनमें जो भी धारा है और उसका जो प्रतिरोध है, इसमें भी जो धारा है प्रतिरोध है, धारा जो प्रतिरोध, इनका बीजगणितीय योग इनके कुल विद्युत वाहक बल के बीजगणितीय योग के बराबर होता है। क्या बोला गया? बंद परिपथ है, इनमें सब में धारा बह रही, इसमें धारा I one है, इसमें धारा आई टू है, इसमें धारा I three है, प्रतिरोध आर वन है, प्रतिरोध are to है, प्रतिरोध आर थ्री है। तो धारा और प्रतिरोध के गुणनफल सभी का करेंगे, फिर बीजगणितीय योग मतलब सबको जोड़ दो, और भैया जो भी विद्युत वाहक बल इन बंद परिपथ में होगा, है ना, तो कहने का मतलब ये दो धारा और प्रतिरोध के गुणनफल का बीजगणितीय योग विद्युत वाहक बल के बीजगणितीय योग के बराबर होता है। ये द्वितीय नियम है। प्रथम नियम, प्रथम नियम आपने पढ़ा होगा कि किसी भी संधि पर मिलने वाले समस्त धाराओं का योग क्या होता है? शून्य होता है। ऐसे भी क्वेश्चन कभी पूछ दे, क्या कारण है कि उच्च समर्थ का विद्युत हीटर मेंस लगाने पर घर में जल रहे अन्य बल्ब की रोशनी थोड़ी सी धीमी पड़ जाती है।
तो वैसे भी सबको पता होगा कि सर हीटर लगा दिए तो एनर्जी ले लिया, बिल्कुल सही है, एनर्जी बढ़ जाता है, धारा बढ़ जाता है। क्योंकि घर में जो परिपथ मान लीजिए जुड़ा है, जैसे मान लीजिए आपका एक चार्जर भी लगाना है, एक आपका हीटर भी लगाने का, एक फ्रिज लगाने का, ये सब किस क्रम में होते हैं, ये सब किस क्रम में होते हैं? तो ये सब के सब समांतर क्रम में होते हैं। और जब समांतर क्रम में जुड़े हैं तो कहीं ना कहीं धारा बटेगा, ठीक है, और इस कारण से बल्ब स्लो होगा, बल्ब के सिरों के बीच विभवांतर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, और बल्ब की रोशनी क्या हो जाएगी, कुछ कम हो जाएगी। घर में सभी विद्युत उपकरण समांतर क्रम में लगे होते हैं, अतः उच्च समर्थ का विद्युत हीटर मेंस में लगाने पर हीटर उच्च धारा प्रवाहित होती है हीटर में, जिससे मेंस में आने वाले तारों के अत्यधिक विभव पतन हो जाता है। फलस्वरूप बल्ब के सिरों पर विभवांतर का मान कम हो जाता है, अतः बल्ब की रोशनी कुछ कम हो जाती है। इसके बाद अगला नंबर देखो, किसी चालक के प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं? एक लंबाई है, एक व्यास है, एक तापमान है, है ना। लंबाई बढ़ाने से प्रतिरोध बढ़ जाता है, व्यास बढ़ाने से प्रतिरोध कम हो जाता है, क्योंकि व्यास बढ़ने से क्षेत्रफल बढ़ता है, क्षेत्रफल बढ़ाने से बच्चों ऑलरेडी प्रतिरोध कम होगा। और तापमान, तापमान बढ़ाने से प्रतिरोध बढ़ता है, ठीक है। ये बच्चों ओम का नियम, सेलेक्टेड क्वेश्चन, ओम का नियम बताओ, यदि किसी चालक की भौतिक अवस्था में परिवर्तन ना हो तो उसमें बहने वाली जो धारा है सिरों पर लगाए गए विभवांतर के समानुपाती होता है। ओम का नियम टेंथ क्लास से पढ़ते आ रहे हो कि जो बहने वाली धारा है वो सिरों पर लगाए गए विभवांतर के समानुपाती होता है। बच्चों लगाए गए जो हमारे पास बोल रहे हैं ना, जो हमारे पास परिपथ है, है ना, चालक के सिरों पर जो लगाया गया विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है, ठीक है। कोई दिक्कत तो नहीं है, ये ओम का नियम लिख सकते हो यार। प्रभावित करने वाले कारक आपने पहले भी पढ़ लिया, ये देखो जरा, है ना, और इसमें ओम के नियम की सीमाएं वगैरह सब कुछ आपने पढ़ लिया। इसके बाद बच्चों हम चर्चा कर लेते हैं चैप्टर वन। चैप्टर वन में हम ये चैप्टर वन की बात कर लेते हैं, परीक्षा बोध का देख सकते हैं, ये चैप्टर वन की बात करते हैं, कौन कौन सा सुपर फास्ट रिवीजन रहेगा। कूलाम की व्युत्क्रम का वर्ग की सीमाएं लिखना है कि कूलाम की व्युत्क्रम वर्ग जो नियम है केवल बिंदु आवेश के लिए सत्य है और यह केवल उन आवेशों के लिए सत्य है जो विराम अवस्था में रहते हैं, ठीक है। वैसे कूलाम की व्युत्क्रम वर्ग का नियम सबको पता है कि इन दो आवेशों के बीच लगने वाला, ये एक नंबर में आ जाता है क्वेश्चन, इन दो आवेशों के बीच लगने वाला बल उन दो आवेशों के परिमाण के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। किससे नहीं बनता यार, हर एक बच्चा जन जन से बनता है कूलाम की व्युत्क्रम वर्ग का नियम कि किन्हीं दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला जो बल है उन दो आवेशों के बीच, है ना, उन दो आवेशों के बीच, नहीं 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 उल्टा कह दिया ना, उन दो आवेशों के परिमाण के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ये किसके आधार पर होता है, तो केवल बिंदु आवेश के लिए सत्य है और ये केवल उन आवेशों के लिए सत्य है जो विराम अवस्था में रहते हैं। आवेश का क्वांटमीकरण क्या है, Q बराबर एन ई, यानी कुल जो आवेश है वो एक इलेक्ट्रॉन पर उपस्थित आवेश का मल्टीपल है, ठीक है। मतलब इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है उस पर हम एक इलेक्ट्रॉन के आवेश का मान गुणा कर दें तो टोटल आवेश निकल आ जाएगा, यही ना है मूलभूत गुण, आवेश का मूलभूत गुण, गुण से क्वांटमीकरण Q बराबर एन ई का मतलब क्या है बच्चों, Q बराबर एन ई का मतलब क्या है, यहां पर Q बराबर एन ई का मतलब यह कि कुल जो आवेश है, एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश का मान और कितना इलेक्ट्रॉन है उसका मल्टीपल कुल आवेश कहलाएगा। आवेश संरक्षण का सिद्धांत, आवेश ना तो उत्पन्न किया जा सकता है ना तो नष्ट किया जा सकता है। विद्युत आवेश योज्य है, अर्थात किसी भी पदार्थ के कुल आवेश विभिन्न भागों पे आवेश के बीजगणितीय योग के बराबर होता है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। विद्युत फ्लक्स, ये परिभाषा आप समझो कि फ्लक्स क्या है, जिसे चालक से विद्युत क्षेत्र रेखाएं निकलती हैं, सबको पता है। एक हमारे पास चालक है, इस चालक से विद्युत क्षेत्र रेखाएं निकलती हैं, सबको पता है। ये हमारे पास चालक है बच्चों, यहां से विद्युत क्षेत्र रेखाएं निकलती हैं। ये जो विद्युत क्षेत्र रेखाएं यहाँ पे प्रवेश करती हैं, यहां से जाकर के यहाँ प्रवेश करती है ना, तो विद्युत क्षेत्र रेखाओं एकांक क्षेत्रफल से जितना विद्युत क्षेत्र निकल निकल रही है, लंबवत लंबवत निकल रही है ना, उसकी संख्या को हम बोलते हैं विद्युत फ्लक्स, जिसका मात्रक है न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम, न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम। मतलब किसी क्षेत्रफल से अभिलंबवत कुल कितने रेखाएं निकल रही हैं, लंबवत निकलने वाली रेखाओं को बोलेंगे विद्युत फ्लक्स। ऐसा नहीं कि आप किसी को भी बोल दें, लंबवत जो निकलेंगे बच्चों उन्हीं को हम बोलेंगे। ठीक है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की परिभाषा एवं एसआई मात्रक। भाई विद्युत क्षेत्र की आप तीव्रता किसे कहते हैं, यह भी चीज जरूरी है। जैसे मान लीजिए हमारे पास एक विद्युत क्षेत्र है, वहां पर एक आवेश रखा है, आवेश जितने बल का अनुभव करेगा उसे हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। देखो ना, समझो, एक हमारे पास विद्युत क्षेत्र है, वहां पर एक आवेश रखा है, जितने बल का अनुभव करेगा, यानी एकांक आवेश पर लगने वाला बल विद्युत क्षेत्र कहलाता है। इसका मात्रक हो जाएगा बल का मात्रक न्यूटन और आवेश का मात्रक कूलाम, तो न्यूटन प्रति कूलाम, क्या न्यूटन प्रति कूलाम, देखो भाई ऐसे ही हो जाएगा। ठीक है, वैद्युत द्विध्रुव किसे कहते हैं? जब दो आवेश अल्प दूरी पर स्थित हो तो उन निकाय को हम वैद्युत द्विध्रुव कहते हैं। जब दो आवेश अल्प दूरी बहुत पास पास स्थित हो, जैसे हमारे पास यहाँ पर Q1 और Q2 है, Q1 और Q2 अत्यंत पास में है, बिल्कुल नगण्य है, दोनों के बीच की दूरी बहुत ही कम है, तो वो हमारे वैद्युत द्विध्रुव कहलाएंगे। आवेश का क्वांटमीकरण मैंने समझा ही दिया बच्चों। इसके बाद गास का प्रमेय, किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला संपूर्ण वैद्युत फ्लक्स, उस पर उपस्थित आवेश का वन अपान एप्सिलॉन not गुना होता है, ये सबको पता ही हो गया। यहां से आगे क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपका जरूरी है। वायुयान के रबर टायर कुछ चालक बनाए जाते हैं क्यों? भाई जो क्वेश्चन महत्वपूर्ण है मैं उनकी बात कर रहा हूं। आज सुपर फास्ट रिवीजन करने आए हैं ना, हम यहाँ टाइम पास करने नहीं आए हैं भाई, टाइम पास नहीं कर रहे हैं। देखो वायुयान के रबर टायर कुछ चालक बनाए जाते हैं क्यों? क्योंकि घर्षण के दौरान वहां पे आवेश उत्पन्न होता है और जो आवेश उत्पन्न होगा वो पृथ्वी में चला जाए, अन्यथा आग लग जाएगी, सिंपल, और कुछ भी नहीं है कि भाई साहब वायुयान के टायर को चालक बनाए जाते हैं क्योंकि जब वायुयान का टायर भूमि के बीच घर्षण होगा और घर्षण होगा तो क्या होगा, उस पर आवेश उत्पन्न होगा, सिंपल है, सबको पता है। ठीक है, और यदि आवेशित हुआ तो यदि चालक है तो वो पृथ्वी पर आवेश चला जाएगा, यदि चालक नहीं होगा तो आवेश पृथ्वी पर नहीं जाएगा। इसलिए बच्चों चालक बनाया जाता है ताकि आवेश पृथ्वीकृत हो जाए और पृथ्वी पर चला जाए और वो सुरक्षित रहे। ऐसे ही आप, आपका एक क्वेश्चन बनता है कि ज्वलनशील पदार्थ में, ज्वलनशील पदार्थ ले जाने वाले वाहन में गति के दौरान पृथ्वी को स्पर्श करती हुई धात्विक रस्सियां लगाई जाती हैं। धात्विक रस्सियां लगाने का तात्पर्य यही होता है कि जैसे मान लीजिए कोई ज्वलनशील पदार्थ लेकर कोई वाहन जा रहा है, जब वायुयान से घर्षण होगा तो उसमें आवेश उत्पन्न होगा, बिल्कुल आवेश उत्पन्न होगा। जैसे मान लीजिए कोई भी हमारे पास वाहन है, जब वो गति करेगा तो उसमें आवेश उत्पन्न होगा ही होगा, और यदि आवेश उत्पन्न होगा तो आवेश जाएगा कहाँ? यदि कहीं नहीं जाएगा तो आग लगने से चिंगारी उत्पन्न होगा, और ज्वलनशील पदार्थ है उसमें आग लग जाएगी। इसलिए धात्विक चालक को जमीन से जोड़ दिया जाता है कि ताकि उसमें जो भी आवेश है वो कहाँ चला जाए, पृथ्वी पर चला जाए। अभी हमने इसके पहले भी एक क्वेश्चन कराया था आपको कि दो बल रेखाएं एक दूसरे को नहीं काटती। इसके पीछे बस एक ही कारण है कि दो स्पर्श रेखाएं यदि एक दूसरे को ए, किसी बिंदु पर काट देंगी तो वहां पर दो रेखाएं हो जाएंगी। मतलब कौन सी दो रेखाएं, उसकी जो परिणामी व्यक्त करेगा वो दो दिशाएं हो जाएंगी, अर्थात विद्युत क्षेत्र की दो दिशाएं संभव नहीं है। सही है कि नहीं? यदि मान लीजिए दो क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को काट दें, उस बिंदु पर दो स्पर्श रेखाएं बनेंगी और दो दिशाएं प्रदर्शित होगी, जो कि किसी बिंदु के लिए सत्य नहीं है, किसी बिंदु के लिए यह संभव नहीं है। एक बिंदु पर केवल एक ही परिणामी रेखाएं खींची जा सकती हैं, यहाँ पे दो दो कैसे हो गया, समझ रहे हो बच्चों? ये चीज है यहाँ पे आपका। और कूलाम की व्युत्क्रम वर्ग का नियम, ये तो बच्चा जन जन बच्चा जानता है कि दो आवेशों के बीच लगने वाला बल, आवेशों के दो आवेशों के बीच लगने वाला जो बल होता है आवेशों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसे कुछ कोई ना समझाए फिर भी हर बच्चा के मुख में याद होगा, ठीक है। ये हमारा वन अपान आर स्क्वायर, दोनों को मिलाएंगे तो समानुपाती क्यू वन क्यू टू बटा आर स्क्वायर, समानुपाती हटाएंगे तो के एक नियतांक लग जाता है, के का मान रख देंगे तो एफ बराबर one upon four pi epsilon, four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर स्क्वायर हो जाता है। ये सब भैया किसको नहीं पता भाई, किसको नहीं पता, किसको नहीं पता, सबको पता है कि एफ समानुपाती Q one Q two, F समानुपाती वन अपान आर स्क्वायर, दोनों को मिला दो, एफ समानुपाती क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर, एफ बराबर one upon four pi epsilon Q one Q two बटे आर स्क्वायर। ये लो भैया, यहाँ पर एकांक आवेश की परिभाषा दे दी गई है। ये चीज ऐसे क्वेश्चन पढ़ना है, ये अब आपको ये नहीं सोचना है कि सर जब आप हमको कराएंगे तभी हम करेंगे, नहीं तो हम रोएंगे, सर नहीं आया, ये यूं यूं, कुछ नहीं भैया, ठीक है। एक क्वेश्चन आपको पढ़ लेना है विद्युत क्षेत्र रेखाओं के गुण, इस चैप्टर से विद्युत क्षेत्र रेखाओं के गुण। भैया विद्युत क्षेत्र रेखाएं क्या है, धन से निकलकर ऋण में समाप्त होती हैं, एक दूसरे को नहीं काटती हैं, लचीली होती हैं, है ना, हमेशा केवल बाहर चलती हैं, अंदर नहीं चलती हैं, बस हो गया, ऐसे ही तो है। लचकदार डोरी सतत वक्र बनाती है, कहीं पे टूटती नहीं है। अरे इतना सरल है सर, हाँ बिल्कुल इतना ही सरल है, ठीक है। इसके बाद विद्युत फ्लक्स की परिभाषा आप लोगों को ये करना, ये आपका होमवर्क है, विद्युत फ्लक्स, इतना आप पढ़ लेना इस चैप्टर से। बाकी तो भाई साहब व्यंजक की मैं बात नहीं कर रहा हूं, व्यंजक आप लगाते रहो, व्यंजक आप करते चलो। असर उम्मीद है कि आज का ये जो लेक्चर है थोड़ा सा लेंदी था, लेकिन भाई दो दो अंक वाले क्वेश्चन है, आपको पढ़ना ही पढ़ना है, पढ़ना ही पढ़ना है, कोई दिक्कत नहीं है। फटाफट रिवीजन करेंगे, सुपर फास्ट रिवीजन रहेगा, ऐसे वीडियो हम लाते रहेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम। प्लीज शेयर जरूर कर दें अपने दोस्तों के साथ भाइयों। Okay, take care, love you बच्चों। Telygram Channel आप सब्सक्राइब कर लें, टेलीग्राम में Shiv Coaching Classes के नाम से, वहां भी आपको स्टडी मटेरियल देता रहता हूं। जय हिंद, वंदे मातरम।